Hi friends, today I have picked up the topic London. Actually this is a poem from English literature. आ, ये आपकी English कंपेनियन में से है, English literature 3 पेपर 6 के बारे में है ये। आपको पता होगा Samuel Johnson की ये पोएम है London, जो ली गई है द Satire of Juvenal से। ओके, तो मैं शुरू करती हूँ। Though grief and fondness in my breast rebel, लेकिन मैं आपको इसका थोड़ा सा पहले सार बताना चाहूँगी, फिर बता दूँगी इसमें क्या दिखाया गया है। पूरी पोएम शायद आपको उससे ये ज़्यादा समझ में आए। इसमें जो ये, अम, राइटर हैं, ये वहाँ पर जो London में, पहले London का एक बहुत ही एक गौरवशाली इतिहास हुआ करता था, तो ये उसके गवाह थे जिस वक्त थे जब London ने बहुत से देशों पर जीत प्राप्त की थी और अपने गौरव को और बढ़ाया था। वहाँ पर हर तरफ ईमानदारी थी, यानी कि लोग बहुत ही सोवरेनिटी से जीते थे, बहुत ही गौरवशाली होकर। अब वो ये कह रहे हैं कि अब London की स्थिति ना थोड़ी सी बिगड़ गई है जिस सिटी में वो रहते हैं वहाँ पर बहुत ज़्यादा क्राइम्स होने लगे हैं, कॉन्स्पिरेसी होने लगी हैं, कॉन्स्पायर, रेपाइन, एक्सीडेंट, मैलिस, ये सब बहुत ज़्यादा फैल गया है, यानी कि गुंडे बहुत ज़्यादा फैल गए हैं, राजनीति पॉलिटिकल रीज़न इस वजह से हैं, मतलब लो-, लोग पॉलिटिकल पावर लेने के लिए कुछ भी कर देते हैं। मतलब ऑल द चीज़ें ये हैं कि समाज डिजनरेट हो रहा है, यानी कि समाज बहुत ज़्यादा पीछे की तरफ जा रहा है। तो ये सब चीज़ें ना जो ये राइटर हैं, इनके मन में ये जो, ये जो Johnson है, इनके मन में इ-, इस सब चीज़ों ने एक बहुत ही गहरा प्रभाव डाला है, जिसे इन्होंने एक पोएम के रूप में डिस्क्राइब किया है। और ये पोएम एक बहुत ही लॉन्ग पोएम है, तो मैं इसे पार्ट में डिवाइड कराऊंगी, आपको भी बोर नहीं लगेगा, मैं भी नहीं थकूंगी, ठीक है। Okay, so let's get started. I hope you understand. ठीक है, चलिए। Though grief and fondness in my breast rebel, when injured Thales bids the town farewell, yet still my Carmel thoughts his choice commend. I praise the hermit but regret the friend, resolved at length from vice and London far, to breathe in distant fields a purer air, and fixed on Cambria's solitary shore, give to Saint David one true Briton more. तो मैं पहले ये जो से-, सात लाइनें हैं इनके बारे में आपको hindi बताती हूँ थोड़ी सी। ये कह रहे हैं कि grief and fondness in my breast rebel, यानी कि मेरे अंदर एक गुस्से का और थोड़ा सा गुस्सा और आक्रोश की आंधी सी चल रही है। जब when injured Thales bids the town farewell, ये थेल्स जो हैं उनके एक दोस्त हैं जो शहर छोड़ के जा रहे हैं, तो उनको थोड़ा गुस्सा भी आ रहा है, लेकिन एक अच्छा भी लग रहा है उनको कुछ, मतलब किस वजह से अच्छा लग रहा है ये आगे बताया गया है। Yet still my calmer thoughts, फिर भी मेरी अगर एक शांत चित्त से मैं सोचूं, his choice command, मतलब अगर मेरे शांत चित्त, जैसे बोलते हैं इंसान के दो मन हो रहे हैं, तो वो बोल रहा है कि अगर मैं शांत मन से सोचूं तो उसकी जो ये चॉइस है मतलब शहर को छोड़ के जाने की, तो मुझे काफ़ी अच्छी लग रही है। I praise the hermit but regret the friend, वो कह रहे हैं कि मैं इसकी इसके लिए तो मतलब ये छोड़ के जा रहा है तो इसके लिए मैं खुश हूँ कि ये अच्छी जगह जा रहा है, पर मुझे अपने फ्रेंड के जाने का पछतावा हो रहा है। Resolved at length from vice and London far, वो कह रहा है कि चला जाएगा दूर, ये जो London में बहुत ज़्यादा बुराइयाँ कृतियाँ फैली हुई हैं। उसके बाद to breathe in distant field a purer air, अब वो दूर चला जाएगा कहीं और खुली हवा में सांस लेगा। खुली हवा में सांस का मतलब है कि वो उस जगह चला जाएगा जहाँ पर ये कॉन्स्पिरेसी वगैरह ये सब मतलब षड्यंत्र वगैरह नहीं होंगे और ये मतलब पुअर पॉलिटिक्स नहीं होगी। फिर वो बोलता है give to Saint David one true Briton more. अब वो ये कह रहे हैं कि मेरा दोस्त वहाँ आ रहा है, सॉरी ये एक लाइन छूट गई, and fixed on Cambria solitary shore, वो कह रहे हैं कि वहाँ पर चला जाएगा वो और वहाँ पर अकेला, उससे पहले तो अक-, अपने अकेले रहने का दुख हो रहा है। फिर वो कहते हैं कि इस तरह मेरा दोस्त तो जा रहा है, पर मैं ब्रिटोन में से, मतलब कि जहाँ पर मेरा दोस्त जा रहा है वहाँ पर एक समझ लीजिए एक बहुत ही ईमानदार व्यक्ति आ रहा है, तो मैं हमारा देश उस देश को जहाँ पर मतलब वो जा रहा है वहाँ के लिए एक ट्रू ब्रिटोन दे रहा है, यानी एक हमारे यहाँ का ही कमान ईमानदार आदमी उनको दे रहा है। ठीक है, इसके बाद वो कहते हैं, देखिए मैंने ये लिखा भी हुआ है, ठीक है, आपको दिखाई तो दे ही रहा होगा। इसके बाद है, अ, line number eight, for who would leave unbribed Hibernia's land, Hibernia's land or change the rocks of Scotland for the strand. There none are swept by sudden fate away, but all whom hunger spares with age decay. Here malice, rapine, accident conspire, and now a rebel rages, now a fire. There ambush, here relentless ruffians slay, and here the fell attorney prowls for prey. Here falling houses thunder on your head, and here a female atheist talk you, talks you dead. तो अब ये क्या कह रही हैं, पहले मैं लाइन की हिंदी बता देती हूँ, थोड़ा सा पोएम से थोड़ी वो बैठ जाती है।
For who would live unbribed unbribed Hibernia's land. वो कह रहे हैं कि ना कि जो यहाँ अब जो लोग हैं बहुत ज़्यादा क्या करने लगे हैं, ब्राइब लेने लगे हैं। तो मतलब अनब्राइब किसे कह रहा है, ईमानदार आदमी को कहना है ये। और change the rocks of Scotland for the strain, यानी कि अब वो जा रहा है कहाँ, स्कॉटलैंड की तरफ जा रहा है, यानी कि अब वो सारी परेशानी से छूट के जो उनका दोस्त है स्कॉटलैंड की तरफ जा रहा है। There none are swept by sudden fate away. अब वो ये कह रहे हैं कि ऐसा नहीं है कि कि मेरा दोस्त जा रहा है तो पूरी मतलब पूरी एक तरीके से फेट ही चेंज हो गई है, मतलब उसकी मन में आया जाने का तो वो उठकर चल दिया, नहीं। But all whom hunger spare, बल्कि उसके जाने की वजह है विद एज डिके, London का जो मतलब डीजनरेट लाइफ है। अब वो कहते हैं here malice rapine accident conspire, यहाँ पर हर वक्त लोग चिढ़ते हैं, एक दूसरे से जलते हैं, लूट डकैती एक्सीडेंट, लोगों को षड्यंत्र करना, एक दूसरे को नीचा दिखाना। And now a rebel rages now a fire, वो बोलते थे इसी वजह से उनके अंदर मन में एक गुस्सा सा जागृत हो गया जो आग के रूप में भड़कता है। और वो बोलते हैं there ambush here relentless ruffians lay, यहाँ पर बहुत से जो गुंडे हैं जो मतलब ये जो एंटी सोशल एलिमेंट्स होते हैं बिल्कुल घात लगाए बैठे हैं लोगों पर। फिर बोलते हैं and here the fell attorney prowls for prey, लोग चुपचाप बैठे हैं कि किस तरीके से किसको मारा जाए और अपने को ऊपर उठाया जाए, यानी कि कोई ईमानदारी को बिल्कुल भी प्रेफरेंस नहीं दे रहा है, बस एक दूसरे को नीचे गिराकर ऊपर उठने की कोशिश की जा रही है। Here falling houses thunder on your head, तो इसका मतलब यही कह रहे हैं कि एक दूसरे को गिराकर खुद उठा जा रहा है। And here a female atheist talks you dead, और उसके बाद में जो नास्तिक लोग बोल देते हैं बाद में कि अरे इस आदमी के बस के करना कुछ है नहीं। यहाँ डेड का मतलब है कि जो आदमी खुद को ये कहता है कि मैं बहुत अच्छा हूँ तो दूसरे को डेड बताता है कि मतलब दूसरे को ये बताता है कि ये इस काम के लायक नहीं है। फिर उसके बाद ये कहते हैं while Thales waits the wherry that contains, यानी कि जब वो कहता है कि जब मेरा दोस्त इंतज़ार कर रहा है अपने किसी वाहन के लिए कि जिसमें बैठ के हो जाएगा, of dissipated wealth and small riches, यानी कि अपने सारे सामान के साथ ऑन थेम्स बैंक, तो वो ना एक थेम्स रिवर का नाम है, उसके किनारे पर आराम से खड़े होकर सोचते हैं कि where Greenwich smiles upon the silver float, कि कैसे ये रिवर पहले कितनी सफाई से चमकती थी। सिल्वर फ्लूट का मतलब बड़ी ही प्यारी सी और बिल्कुल क्लीन क्लीन सिल्वर फ्लूट की तरह, यानी कि इसमें ना ये कंपैरिजन कर रहे हैं कि पानी के साफपन का, वो कह रहे हैं कि हमारे London भी इस तरीके से पहले फ्री था, फ्री ऑफ क्राइम था। तो फिर ये कह रहे हैं struck with the seat that gave Eliza birth, कि उस टाइम वो कह रहे हैं कि जब एलिजा बर्थ का यहाँ टाइम था तो उस टाइम वो भी थे, ये जो Johnson है उस टाइम वो भी थे। तो वो कहते हैं कि उस टाइम यहाँ we kneel and kiss the consecrated consecrated earth, कि अर्थ इतनी पवित्र मानी जाती थी कि हम इसको चूमते थे। In pleasing dreams the blissful age renew. वो बोलते हैं कि यहाँ पर ड्रीम्स भी जो आते थे प्लीजिंग आते थे। It means कि यहाँ पर बहुत ज़्यादा अच्छी अच्छी चीज़ें होती थी, यानी कि देखा जाए तो मतलब पॉलिटिकली सब चीज़ें अच्छी होती थी, हुनर को ही एक अच्छा ओहदा दिया जाता था। अब ये कह रहे हैं and call Britannia's glories back to view, तो वो वो चले जाते हैं ब्रिटेन की जो ग्लोरीज के याद करने में कि कैसे हम लोग अगर किसी पर राज करते भी थे तो उसको बिल्कुल सामने से जीतते थे, यानी कि कोई उसके खिलाफ कोई भी षड्यंत्र वगैरह नहीं होते, कॉन्स्पिरेसी नहीं होती थी, ये सब नहीं होते थे, हम आगे से जाके लड़ते थे और उन विजय प्राप्त करके आते थे। ये लिखा ना, behold her cross triumphant on the main, हम अपनी विजय का नगाड़ा बजाते हुए आते थे। The guard of commerce and the dread of Spain, और जैसे कि हमने स्पेन पर भी एक बार विजय हासिल की थी। Airy masquerades debauched exercise oppressed, और English honour gay grew standing jest. तो बोलते हैं कि हमारा जो London का एक एक मतलब क्राउन था, एक तरीके से क्राउन माना जाता था, हम इतने ज़्यादा प्रभावशाली थे। तो अब इसकी मैं पूरी एक बार वो बता देती हूँ। तो इसमें ये कहते हैं कि मेरा दोस्त जा रहा है, यानी कि वो ये कह रहे हैं कि शुरू में ही वो कहते हैं कि मेरा दोस्त जा रहा है इंग्लैंड को छोड़कर, और पोइट उसे बहुत ही सैड फेयरवेल दे रहा है, यानी कि उसको बाय बाय कहने आया है, लेकिन बहुत ही सैड मूड में कहना चाहा है। हालाँकि वो अपने फ्रेंड के जाने से बहुत दुखी है, पर वो उसे इस बात की तसल्ली है कि जो उसका फ्रेंड है वो सेंट डेविड जो जा रहा है वहाँ पर, वो रहने के लिए जा रहा है, वो एक अच्छी जगह है उसके लिए रहने के लिए। वो अपने फ्रेंड के डिसीज़न को सल्यूट करता है, वो कहता है कि अच्छा है मेरा दोस्त यहाँ की बुराइयों से दूर जा रहा है। ऐसा नहीं है कि उसका दोस्त वहाँ के स्कॉटलैंड की रॉक्स वगैरह से आ, मतलब वो हुआ ल्योर हुआ, यानी कि लोभित हुआ है, वहाँ के लालच में जा रहा है कि मैं अच्छी अच्छी जगहों को देखने जा रहा हूँ, बल्कि वो तो London में जो एक समाज में गंदगी फैली हुई है उससे दूर जा रहा है। ओके, तो वो ये कह, इन शॉर्ट वो ये कहना चाह रहे हैं कि London में अब इतने ज़्यादा क्राइम फैल चुके हैं, इतने ज़्यादा इविल्स फैल चुके हैं कि अब London एक रहने लायक जगह नहीं रही है, बल्कि वो London जैसी मॉडर्न सिटी को छोड़कर एक प्रिमिटिव रीजन में रहने जा रहा है, और फिर भी वो प्रिमिटिव रीजन उन्हें बहुत अच्छा लग रहा है। इसके बाद वो कहते हैं कि कि जो ये कंडीशन है London की वो इतनी ज़्यादा ख़राब हो गई है कि करप्शन जो है पॉलिटिकल लाइफ की, पॉलिटिकल लाइफ और सस्पिशियस प्राइवेट लाइफ में दोनों में फैल चुका है करप्शन। पॉलिटिकल डिजनरेशन यानी कि जो हमारी राजनीति है, जो हमारे नेता हैं जो अब आ रहे हैं, वो ही इसके लिए रिस्पॉन्सिबल है जो पूरे समाज में बीमारियां फैली हुई हैं। बीमारियां इलनेस, बीमारियां इलनेस से मतलब है यहाँ पर जो एक्सीडेंट, रेपाइन, कॉन्स्पिरेसी, ये सब जो हो रही हैं, ये सब सोसाइटी में ईविल्स हो रहे हैं, इन सब चीज़ों को बीमारी कह रहे हैं। और गुंडे ऐसे ही फैल रहे हैं। वो बोल रहे हैं कि ruffians are the sources of trouble, यानी कि पूरे में चोर डकैत घूम रहे हैं। इसके बाद वो बोलते हैं कि क्वीन एलिजाबेथ के ज़माने में कहाँ एक बहुत ही बढ़िया चीज़ हुआ करती थी, लोग अपनी धरती को चूमते थे और हम लोग अपने देश का झंडा गाड़ के आते थे और हम अपनी ग्लोरी, अपनी जो गोल्डन एज था हमारा उस टाइम का इन London में, हम अपने देश को विजय प्राप्त करा के आते थे। कहीं पे कोई भी हम लोग चालाकी नहीं करते थे बिल्कुल, और जो लोग जीत के आते थे उनको बहुत ही अच्छे से रिवॉर्ड दिए जाते थे, उनको अच्छी पोस्ट दी जाती थी और हम बिल्कुल अपने देश के झंडे को बिल्कुल अलग रखते थे। वो बोलती हैं पर अब ना नेताओं ने अपने देश को जैसे कि थोड़ा नीचे गिराने के लिए दूसरों से संधि कर ली है। तो यानी कि वो कह रहे हैं कि अब London थोड़ा सा क्राइम्स में फंस गया और इसकी वजह हमारे नेता हैं जो सही फैसला नहीं ले पाते हैं। तो I hope guys कि आपको ये पोएम समझ में आई होगी। मैंने कोशिश की है कि आपको लाइन वाइज लाइन समझा सकूँ। ये वन से लेके थर्टी तक की एक्सप्लेनेशन थी और इसकी आगे की एक्सप्लेनेशन मैं अभी दे दूँगी। आपको कोई और भी पोएम चाहिए हो तो please comment down, comment box में कमेंट करना ना भूलें और वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक भी करें। Thank you.